Dear students, hello my friends, welcome back to my YouTube channel English by Dhirendra Mishra sir. Students, आज मैं आप सभी को एक न्यू टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूँ और टॉपिक का नाम है एरर करेक्शन। तो आप देख सकते हैं ये एरर करेक्शन नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये से पैसेज के द्वारा मतलब एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन। और यहाँ पे कुछ नंबर्स दिए गए हैं और मैंने बुक से लिया हुआ है, तो वहाँ से जो टॉपिक है वन बाय वन मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, तो आप सभी ध्यान देंगे। सबसे पहले हम नाइनटीन नंबर यहाँ पे है जो बुक में दिया गया है, तो ये नंबरिंग है। तो आइए सबसे पहले नाइनटीन नंबर को पढ़ते हैं। Vikramaditya was only not mighty king and great warrior. Mighty king मतलब सर्वशक्तिशाली राजा, ग्रेट वॉरियर मतलब महान योद्धा। ऑल्सो बट, यहाँ पे क्या लिखा है स्टूडेंट, ऑल्सो बट। तो आप जानते हैं स्टूडेंट्स कि ये जो ऑल्सो बट है और ये जो not only है, ये अपने आप में यहाँ पे ओनली not लिखा है और यहाँ पे ऑल्सो बट लिखा है। तो आप अच्छी तरह जानते हैं यहाँ पे not only आएगा। क्या आएगा? Not only. ये देखिए मैं आपको दिखा भी रहा हूँ, not only. और ये ऑल्सो बट नहीं आता सेकंड वाला, इसको आप बट आल्सो लिख लेंगे क्योंकि ऑल्सो बट नहीं होता, ये आप भी जानते हैं। तो चलिए हम समझ लेते हैं इसमें क्या दिया है स्टूडेंट कि विक्रमादित्य जो है was not only a mighty king and a great warrior, मतलब न तो केवल वो सर्वशक्तिशाली राजा एक महान योद्धा था, लेकिन वो क्या था, but also a very famous जज, एक प्रसिद्ध न्यायकर्ता भी था। जज मतलब न्यायाधीश, न्यायकर्ता। अब आप समझ गए होंगे स्टूडेंट, जब वो माइटी किंग है और ग्रेट वॉरियर है, तो यहाँ पे जब ग्रेट वॉरियर है और फेमस जज है, तो आप समझ रहे होंगे कि वो आगे क्या उसके बारे में आएगा। तो चलिए देखते हैं दूसरी लाइन। दूसरी लाइन में लिखा है स्टूडेंट, पीपल, पीपल मतलब लोग, सेड मतलब लोग कहते थे, that he often made a mistake, मतलब वो ऑफन का मतलब होता है प्राय, तो मेड ए मिस्टेक मतलब गलती करना। तो जब वो इतना महान राजा है, योद्धा है और फेमस जज है, तो वो प्राय मिस्टेक करेगा कि कभी नहीं करेगा। तो आप समझ गए कि यहाँ ऑफन जो लिखा है, ये जो ऑफन है, यहाँ पे आएगा नेवर, वो कभी नहीं गलती करता था। अभी देखिए यहाँ पे अगला सेंटेंस क्या है, no one who brought a case, मतलब कोई भी उसके सामने केस नहीं लाता था कि जो कोई भी लाता था। तो नो वन तो निगेटिव हो जाएगा, और ब्रॉट मतलब लाता था, केस मतलब मामला, बिफोर हिम मतलब उसके सामने, विक्रमादित्य के सामने जो कोई भी केस लाता था। तो जो कोई का इंग्लिश नो वन नहीं होता, नो वन मतलब कोई भी नहीं लाता था। तो जब कोई केस ही नहीं लाएगा तो कैसे सॉल्व होगा। तो स्टूडेंट्स I hope आप समझ गए होंगे, यहाँ पे जो नो वन है यहाँ पे आएगा एनी वन। ध्यान दीजिए मैं इंडिकेट करके दिखा रहा हूँ, नो वन की जगह एनी वन। अब आप इसको फिर से ज्वाइन करें मीनिंग को, Any one who brought a case before him जो कोई उसके सामने केस लाता था फॉर जजमेंट निर्णय के लिए वेंट अवे जाता था सेटिस्फाइड वो संतुष्ट होकर के ही वहाँ से जाता था। कोई भी व्यक्ति जो उसके सामने केस लाता था जजमेंट के लिए, निर्णय के लिए तो वो संतुष्ट होकर के ही जाता था। अगली लाइन देख लेते हैं स्टूडेंट। अगली लाइन है when he judged the case जब वो केस को जज करता, यानी उस पर निर्णय सुनाने वाला होता he would sit on throne वो एक सिंहासन पर बैठता। थ्रोन मतलब सिंहासन सीट मतलब बैठता। Who was called lion seat जिसको लायन सीट कहा जाता है। अब स्टूडेंट्स आप समझ गए होंगे, और नहीं तो फिर से ध्यान दीजिए हु हमेशा व्यक्ति की विशेषता बताता है। तो जबकि हु के बगल में वर्ड आया है थ्रोन थ्रोन मतलब सिंहासन, जो आ, कोई सीट है, सीट, सिंहासन सीट होता है ना तो उसके लिए हु नहीं आएगा। हु के बदले में क्या आएगा? विच या दैट. तो आप हु की जगह पे क्या लिखेंगे? Which was called lion seat या that was called lion seat. तो आप यहाँ विच लिखेंगे। क्लियर? Who कभी नहीं आएगा। हु व्यक्ति की विशेषता बताने के लिए आता है। ये हु के बगल में अगर यहाँ थ्रोन की जगह पे कोई व्यक्ति होता तब ये हु आ जाता, लेकिन यहाँ पे थ्रोन है तो थ्रोन को ही who was called lion seat यानी सिंहासन को ही लायन सीट कहा जाता था। तो हु की जगह पे हम क्या यूज करेंगे? विच। क्लियर? तो फिर से मैं रिवाइंड कर दे रहा हूँ स्टूडेंट। यहाँ पे आएगा आपका not only, यहाँ आएगा बट ऑल्सो, और थर्ड आएगा नेवर मेड ए मिस्टेक, और यहाँ आएगा any one who brought a case, और यहाँ पे आएगा which was called. तो चलिए अब ट्वेंटी नंबर चलते हैं स्टूडेंट। ट्वेंटी नंबर में सबसे पहले हम रीड करेंगे द जापानीज इज. अब देखिए शब्द क्या लिखा है, जापानीज। अब जापानीज मतलब बहुत सारे लोगों को बोला जा रहा है, तो जापानीज इज नहीं होगा, यहाँ आर आएगा। अब पूरी मीनिंग ज्वाइंट करिए, Japanese are peace loving and hard working people. जापानी लोग बहुत शांतिप्रिय और हार्ड वर्किंग लोग होते हैं। They live on wooden houses. अब देखिए वुडन मतलब लकड़ी का, हाउसेज माने घर, लकड़ी के बने घरों में रहते हैं। तो घर के अंदर हो, किचन के अंदर हो, किसी चीज़ के अंदर कोई चीज़ होता है तो इन आता है, वहाँ ऑन नहीं आता। तो स्टूडेंट आप समझ गए, यहाँ ऑन की जगह इन आएगा। अगली line, they are very friendly and kind. ये जापान के लोग बहुत फ्रेंडली और काइंड होते हैं। They like to invite guest, ये गेस्ट को इनवाइट करना पसंद करते हैं, मतलब मेहमानों को इनवाइट करना, आमंत्रण देना पसंद करते हैं। On much occasion, much occasion मतलब बहुत ज़्यादा अवसरों पर। आप ऐसा बोल सकते हैं कि अगर वो इनवाइट करना पसंद करते हैं तो एवरी ओकेजन, यहाँ मच की जगह पे क्या लिखेंगे आप, एवरी ओकेजन। एवरी मतलब हर, प्रत्येक अवसर पर, ओकेजन मतलब अवसर। तो यहाँ मच की जगह क्या आएगा, एवरी। तो चलिए आगे देखते हैं student. They kneel on a cushion on the floor and eat his meals. अब देखिए यहाँ पे दे है सब्जेक्ट स्टूडेंट, नील माने झुकना। They kneel on a cushion on the floor, वो फर्श पर गद्दे के ऊपर क्या करते हैं, मतलब घुटने के बल बैठते हैं। एंड नी मतलब घुटना होता है, तो नील मतलब उसी से बना है। एंड ईट हिज. तो देखिए स्टूडेंट, अगर यहाँ दे है, मैं इंडिकेट कर रहा हूँ आपको, देखिए अगर यहाँ दे है तो यहाँ हिज नहीं आना चाहिए, देयर आना चाहिए, their, T H E I R, क्योंकि दे के साथ जो पॉजिटिव किया जाता है वो हिज नहीं आता, दियर आता है, तो यहाँ दियर हो जाएगा। अब चलिए आगे देखते हैं स्टूडेंट, उसी में अगली line, they love to arrange flowers, ये फूलों को अरेंज करना बहुत पसंद करते हैं, एंड पेपर्स को भी इन मेनी ब्यूटीफुल वेज, कई सुंदर तरीकों से पेपर को और फ्लावर्स को अरेंज करना इनको पसंद है। Many people in the world learn ikebana, कई लोग दुनिया में वो सीखते हैं लर्न इकेबाना। अब इकेबाना क्या है? An art of arranging flowers, फूलों को अरेंज करने की एक विशेष कला। तो आप देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे इकेबाना क्या है? एक आर्ट है, तो जो कि विशेषता बताई जा रही है। तो विशेषता बताने के लिए कभी भी एन नहीं आता, जब भी आता है द आता है। तो यहाँ एन के स्थान पे क्या आएगा? द, क्योंकि इकेबाना क्या है? The art of arranging flower, फूलों को व्यवस्थित करने की एक कला है। तो इकेबाना की विशेषता बताने के लिए यहाँ पे द आएगा। क्लियर? तो फिर से मैं आपको रिवाइज कर दे रहा हूँ पूरा। यहाँ जापानीज आर आएगा और यहाँ पे they live in wooden houses आएगा। यहाँ पे आएगा एवरी ओकेजन, हर अवसर पर वो इनवाइट करते हैं। यहाँ पे चूंकि दे सब्जेक्ट है तो इसलिए हिज नहीं आएगा, यहाँ दियर आएगा क्योंकि दे के साथ दियर होता है पॉजिटिव। और यहाँ इकेबाना एक आर्ट है तो इसीलिए यहाँ एन नहीं आएगा। इकेबाना की विशेषता बताने के लिए क्या आएगा? The. Clear? चलिए ट्वेंटी वन नंबर चलते हैं स्टूडेंट हम सभी लोग। अब ट्वेंटी वन नंबर में क्या दिया है, सबसे पहले देखिए, long ago the man lived. अब द खासियत बताता है, तो पहले एक आदमी कोई रहता होगा ना, कि पहले the man ही आएगा, तो आप समझ गए एक आदमी रहता है। तो long ago a man lived in Turkey, बहुत लंबे समय पहले एक आदमी टर्की में रहता था। टर्की यानी तुर्की एक देश है, वही की बात कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या आ जाएगा, आप समझ गए होंगे, द की जगह पे क्या आएगा, ए। तो फिर से मीनिंग जोड़िए, long ago a man lived in Turkey, बहुत लंबे समय पहले एक आदमी तुर्की में रहता था। हर नेम वाज नसरुद्दीन, अब नसरुद्दीन मेल है तो यहाँ हर की जगह पे क्या हो जाएगा, हिज, आप समझ गए होंगे। His name was Nasruddin. तो दो मिल गए आपको, द की जगह ए मैन और हर की जगह पे हिज आ गया। He had a wonderful man, तो हैड पोजीशन में आता है तो उसके पास एक वंडरफुल आदमी था कि वो वंडरफुल आदमी था, तो आप समझ गए होंगे यहाँ हैड की जगह पे क्या आएगा, वाज। अब मीनिंग ज्वाइंट कर लीजिए आप, he was a wonderful man, मतलब वो एक वंडरफुल आदमी था। हैड का कोई मीनिंग ही नहीं आ रहा है क्योंकि वो एरर है, तो आपको करेक्शन तो ढूंढना ही है मीनिंग के साथ। अब फिर से आप ज्वाइन कर सकते हैं, long ago a man lived in Turkey, the की जगह पे ए आएगा, हर नहीं आएगा क्योंकि नसरुद्दीन मेल है तो ही जाएगा यहाँ, और हैड की जगह पे वाज आएगा। अगली line, he had a great sense for humour, सेंस फॉर ह्यूमर कभी नहीं होता स्टूडेंट, जब भी होता है सेंस ऑफ ह्यूमर तो ऑफ आएगा, फॉर की जगह क्या आएगा? ऑफ आएगा। तो आप समझ गए होंगे, उसके पास एक बहुत ही बड़ा सेंस ऑफ ह्यूमर था, तो यहाँ फॉर की जगह पे ऑफ आएगा। ही लुक्ड फुलिश, वो मूर्ख दिखता था, and he was very wise. तो मैंने स्टूडेंट्स कंजक्शन में बहुत पहले डिस्कस किया है कि एक तरफ अगर फुलिश है और एक तरफ वाइज है, तो एक मूर्ख है एक बुद्धिमान, और दोनों को एंड से कभी नहीं जोड़ा जाएगा। जब विपरीत बातें हो रही हों, विरोधाभास स्थिति दिखाई पड़ रही हो, तो वहाँ बट आता है। क्या आता है? बट। तो यहाँ एंड की जगह क्या आएगा? बट। अब आप मीनिंग ज्वाइंट करके देख लीजिए। ही लुक्ड फुलिश, वो मूर्ख दिखता था, but he was very wise, लेकिन वो बहुत बुद्धिमान था। There are many stories about him, कई कहानियाँ उसके बारे में हैं। तो ये आपका ट्वेंटी वन नंबर हो गया। अब स्टूडेंट्स चलिए हम ट्वेंटी टू नंबर देख लेते हैं। ट्वेंटी टू नंबर में through truth and non violence, सच्चाई और अहिंसा के द्वारा, थ्रू मतलब द्वारा, ट्रूथ मतलब सच्चाई, नॉन वायलेंस मतलब अहिंसा, सच्चाई और अहिंसा के द्वारा Mahatma Gandhi won freedom for us. Mahatma Gandhi ने वन, वन मतलब जीता, फ्रीडम स्वतंत्रता, फॉर अस मतलब हमारे लिए। ही फॉट, वो लड़े, with the mightiest modern empire, mightiest सर्वशक्तिशाली, मॉडर्न आधुनिक, एम्पायर मतलब साम्राज्य। तो वो सर्वशक्तिशाली आधुनिक साम्राज्य के साथ लड़े कि उसके खिलाफ लड़े? तो आपको पता है उसके खिलाफ लड़े थे, साथ में नहीं लड़े थे, जो बहुत बड़ा साम्राज्य था अंग्रेजों का। तो जब खिलाफ की बात करेंगे तो स्टूडेंट्स यहाँ विथ नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा? अगेंस्ट। क्या आएगा? A G A I N S T. Clear? तो अगेंस्ट आएगा। तो चलिए फिर से लाइन देखिए, यहाँ विथ की जगह पे अगेंस्ट आएगा। He fought with the mightiest modern empire, मतलब वो माइटेस्ट मॉडर्न एम्पायर जो सर्वशक्तिशाली आधुनिक साम्राज्य है उसके खिलाफ लड़े। And his fight was non violent, और उनका जो फाइट लड़ाई था वो नॉन वायलेंट था। देखिए यहाँ पे एंड नहीं आ सकता क्योंकि जो अंग्रेज़ थे वो वायलेंट में विश्वास करते थे, तो लेकिन उसके खिलाफ ये नॉन वायलेंट तो विरोधाभास स्थिति की बात की गई है। तो आप समझ गए होंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे एंड की जगह बट आएगा। But his fight was non violent, लेकिन उनका जो लड़ाई था वो नॉन वायलेंट था, अहिंसात्मक था। क्लियर? ऊपर आया भी है, आप देख सकते हैं। He always had any thought of revenge, revenge माने बदला लेना, थॉट माने विचार। तो ही मतलब उनके पास ऑलवेज हैड हमेशा होता था बदला लेने का विचार दिमाग में, कभी नहीं होता था भाई। रिवेंज मतलब बदला लेना, थॉट माने विचार, तो उनके माइंड में बदला लेने का विचार ऑलवेज हमेशा था। तो यहाँ ऑलवेज नहीं आएगा क्योंकि गांधी जी के दिमाग में कभी भी बदला लेने का कोई ऐसा इरादा नहीं था। तो ऑलवेज की जगह क्या आएगा? नेवर। तो आप समझ रहे हैं, मीनिंग के साथ आप ज्वाइन करेंगे। तो फिर मीनिंग में जुड़ जाइए। He never had any thought of revenge, उनके पास बदला लेने का कोई विचार नहीं था।
बट हिटिंग बैक, अब यहाँ कोई विरोधात्मक बात नहीं की जा रही है। एक तरफ रिवेंज बदला लेना और हिटिंग बैक वापस किसी को हिट करना, तो ये दोनों ऑप्शनल बातें की जा रही हैं कि बदला लेना अथवा किसी को हिट करने का कोई विचार नहीं था। तो जब अथवा बात आए, ऑप्शन आए, तो वहाँ ओ आर आता है। तो स्टूडेंट्स आप समझ गए होंगे कि यहाँ जो बट दिया है, ये जो बट दिया है, इस बट में यहाँ पे आपको ओ आर लिखना पड़ेगा अथवा। क्लियर? तो अगली लाइन देख लीजिए, ही नेवर, यहाँ ऑलवेज की जगह नेवर आएगा, had any thought of revenge or hitting back, मतलब उनके पास बदला लेने का कोई भी या किसी को हिट बैक करने का कोई विचार ऐसा कभी नहीं होता था। ही ऑलवेज पार्डन्ड, पार्डन्ड मतलब क्षमा कर देते थे, दोज उन लोगों को, विच जो कि रॉन्ग्ड गलत होते थे, हिम उनके प्रति। अब देखिए यहाँ विच नहीं आएगा, कैसे नहीं आएगा आप समझिए इस बात को प्रैक्टिकली। ही ऑलवेज पार्डन्ड, ही मतलब गांधी जी ऑलवेज हमेशा पार्डन क्षमा कर देते थे, दोज मतलब उन लोगों की बात की जा रही है, व्यक्तियों की। तो जब व्यक्तियों की बात की जा रही हो तो यहाँ विच कैसे आ सकता है, तो यहाँ हु आएगा। आप अच्छी तरह जानते हैं हु हमेशा व्यक्ति के लिए आता है सब्जेक्ट में। तो who wronged him, जो उनके साथ गलत भी करते थे उनको भी क्षमा कर देते थे, कौन? गांधी जी। तो स्टूडेंट्स ये मैंने आपको आज 19 से लेकर के 20, ये 19 से 22 तक का इस वीडियो में मैंने आपको समझा दिया है। I hope कि आप अच्छे से समझ भी गए होंगे। और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। मैं आपके लिए इसके आगे की भी वीडियो बना करके सेंड करूंगा। तब तक के लिए इंतज़ार करें। Thank you.